Hello student, welcome to my class. मैं Ajit Singh. कैसे हैं आप? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम एक्टिविटी के माध्यम से कुछ Chemical Changes के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। डिमॉन्स्ट्रेट भी मैं करके दिखाऊंगा आपके सामने। पहले इसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद डिमॉन्स्ट्रेशन देखते हैं। देखिए क्वेश्चंस, सबसे पहले हम इसके बारे में जो चेतावनी है उसको पढ़ लेते हैं। It is dangerous to look for long at the burning magnesium ribbon. Magnesium ribbon को लंबे समय तक जलते हुए देखना जो होगा वो हमारे लिए ख़तरनाक है। The teacher should advise children not to stare at the burning ribbon. ठीक है, तो चिल्ड्रन के लिए टीचर एडवाइस देगा कि ज़्यादा देर तक उसको ना देखें। चलिए जी, हमें करना क्या है, केमिकल चेंज आपके सामने रिप्रेजेंट करके दिखाना है। Get a small piece of a thin strip of magnesium ribbon. ये मैग्नीशियम रिबन की एक पतली सी स्ट्रिप आपको लेनी है। Clean its tip with sand paper. Sand paper से इसकी जो टिप है उसको हम क्लीन करेंगे। Bring the tip near a candle flame. Candle flame के नियर हम इस टिप को लेके आएंगे। अगर आप लैब में परफॉर्म कर रहे हैं तो बर्नर के पास लेके आएंगे। It burns with a brilliant white, brilliant white flame light, यानी कि वाइट लाइट के साथ में ये तेज़ी से चमकदार लाइट के साथ में बर्न होता है। When it is completely burn it leaves behind a powdery ash. जब ये पूरी तरीके से बर्न हो जाता है तो इसके पीछे एक पाउडरी ऐश राख बचती है, इसकी जो अवशेष बचता है एक राख बच जाती है। Does the ash look like the magnesium ribbon? तो क्या आपको ऐश मैग्नीशियम रिबन की तरह दिखाई देती है? The change can be represented by the following reaction. यहाँ ये फॉलोइंग इक्वेशन से हम इस चेंज को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसमें मैग्नीशियम को आप बर्न कर रहे हैं ऑक्सीजन की प्रेजेंसी में, तो बन रहा क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो जो एशेस हमको प्राप्त हुई है वो मैग्नीशियम ऑक्साइड की बनी है। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड की एशेस है जो कि मैग्नीशियम से बिल्कुल अलग है, क्योंकि भाई कंपोजिशन ही चेंज हो गया। देखिए यहाँ पे कंपोजिशन मैग्नीशियम ऑक्साइड है, यहाँ पे क्या है एमजी है और ओ है, तो यहाँ तो कंपोजिशन ही चेंज। तो जहाँ पे केमिकल कंपोजिशन चेंज हो जाता है वही उस परिवर्तन को हम केमिकल चेंज बोलते हैं, रासायनिक परिवर्तन बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पे रासायनिक कंपोजिशन पूरी तरीके से चेंज हो जाता है। इसको हम इरिवर्सिबल चेंज भी बोलते हैं, जिससे कि मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताया था कि ये वो परिवर्तन होता है जो वापस नहीं हो सकता। यानी कि जब पहले हमने बताया था आपको रिवर्सिबल चेंज, जिसमें जैसे आपने आइस से वाटर बना लिया और वाटर से आइस तैयार कर ली, लेकिन यहाँ पर जो चेंज हुआ है, यहाँ के चेंज में आपने मैग्नीशियम से मैग्नीशियम एस बना लिया, एम जी एस प्राप्त हो गया, मैग्नीशियम के एस प्राप्त हो गया, लेकिन मैग्नीशियम के एस से आप मैग्नीशियम को दोबारा वापस नहीं प्राप्त कर सकते। इसलिए ये जो परिवर्तन होता है ये परमानेंट परिवर्तन होता है, ठीक है, हाँ, इरिवर्सिबल परिवर्तन, इरिवर्सिबल चेंज बोलते हैं इसको, परमानेंट होता है जी ये। देखते हैं जी, the equation has here, the equation here are different from those in mathematics. In equation of this kind the arrow implies becomes, uh, no attempt should be made to balance chemical equation at this stage. देखिए हम क्लास सिक्स में इसको केमिकल, अ, जो इक्वेशन आपके सामने दी गई है उसको बैलेंस नहीं कर रहे, ठीक है, क्योंकि ये आपके लेवल का नहीं है। तो यहाँ पे जो एरो बता रहा है, एरो रिप्रेजेंट कर रहा है कि बिकम्स, कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन बिकम्स हो गया, बन गया क्या, मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है। अगर आप बैलेंस करने की बात समझने की कोशिश करें तो देखिए एम जी और ओ टू इक्वल्स टू बनना क्या है, एम जी ओ बन रहा है। तो बैलेंस करने के लिए हम क्या देखते हैं कि जो यहाँ हमारे, अ, सबस्टेंस है उतने ही सबस्टेंस यहाँ होने चाहिए, दोनों तरफ इनका नंबर इक्वल होना चाहिए। यहाँ मैग्नीशियम एक है, यहाँ भी मैग्नीशियम एक है, यहाँ ऑक्सीजन दो है, लेकिन यहाँ ऑक्सीजन एक ही है। तो आप क्या काम करेंगे, यहाँ पे भी दो ऑक्सीजन कर देंगे, तो आप इसके आगे टू लगा देंगे। अब यहाँ पे मैग्नीशियम टू हो गया तो आपको यहाँ पे भी टू कर देना है। तो इस तरीके से हम इक्वेशन को बैलेंस करना करते हैं। नेक्स्ट क्लास में आपको बैलेंस करना भी सिखाया जाएगा, जैसे जैसे आप हायर क्लासेस में आते चले जाएंगे, ठीक है। अभी के लिए केवल इतना ही काफ़ी है। अब आपको क्या करना है, collect the ash and mix it with a small amount of water. अब आपको जो ऐश है उस ऐश को कलेक्ट करना है और उसमें थोड़ा सा पानी मिला देना है। स्टायर द मिक्सचर, मिक्सचर को अच्छे से हिलाना है। And test the mixture with blue and red litmus paper, और ब्लू और रेड लिटमस पेपर के साथ आपको इसे टेस्ट करना है। Does the mixture turns red litmus blue, क्या मिक्सचर रेड लिटमस को ब्लू कर देता है? Does the mixture turns blue litmus red, क्या मिक्सचर ब्लू लिटमस को रेड कर देता है? तो on the basis of this test How do you classify the aqueous solution? तो इस बेस पर आप जब टेस्ट करेंगे तो टेस्ट के बेस पर आप क्लासीफाई कैसे क्लासीफाई करेंगे कि सॉल्यूशन एसिडिक है या बेसिक है? तो सिंपल है भाई, मैंने इंडिकेटर जब आपको समझाया था वहाँ बताया था, ब्लू लिटमस रेड हो रहा है तो मतलब क्या हो रहा है, एसिडिक सॉल्यूशन है, और यदि रेड लिटमस ब्लू हो रहा है तो बेसिक सॉल्यूशन है। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी होगी, तो आप नेचर बता सकते हैं सॉल्यूशन का। On dissolving the ash in water it forms new substance, the change can be written in the form of following. देखिए मैग्नीशियम है, आपने वाटर में डिजोल्व किया है तो यहाँ क्या बन जाता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है। ठीक है, as you have learn in chapter 5, magnesium hydroxide is a base, और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एक बेस है। So magnesium oxide, uh, is a new uh, magnesium oxide is a new substance formed on burning magnesium, और magnesium hydroxide is another new substance. ठीक है, मैग्नीशियम से बना था क्या, मैग्नीशियम से क्या बना था, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना था, और मैग्नीशियम ऑक्साइड से क्या बन गया, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो नया सब्सटेंस बन रहा है, और Chemical Changes में जो होते हैं नए सब्सटेंस ही बनते हैं। तो यहाँ से यहाँ नया सब्सटेंस बना, इससे ये नया सब्सटेंस बना, इसमें नए सब्सटेंस बनते हैं by mixing magnesium oxide with water. ठीक है, समझ में आ गया। तो जब आप, अ, लिटमस पेपर से टेस्ट करेंगे तो हमारे सामने क्या होगा, जो ब्लू लिटमस, जो रेड लिटमस होगा वो ब्लू हो जाएगा, क्योंकि ये सॉल्यूशन कैसा है, बेसिक सॉल्यूशन है। ठीक है, आया बच्चों समझ में? तो बच्चों स्टार्ट करें एक्टिविटी 6.6। देखिए ये वर्नर, ये हो गया मैग्नीशियम का रोल। इस मैग्नीशियम के रोल से हम मैग्नीशियम के एक स्ट्रिप को निकाल लेते हैं, एक छोटी सी स्ट्रिप को बाहर कर लेते हैं। ठीक है, ये मैं एक छोटी सी स्ट्रिप ले लेता हूँ और इसको इससे अलग कर लेता हूँ। ये अलग कर लिया। और ये है सैंड पेपर। इस सैंड पेपर की हेल्प से इसको अच्छे से आपको साफ़ करना है। साफ़ इसलिए करना होता है क्योंकि इसके ऊपर क्या होता है कि ऑक्साइड की लेयर आ जाती है। एयर में रखा रहता है, जैसे कि हम इसको खुला छोड़ देते हैं तो एयर की वजह से इस पर ऑक्साइड की एक लेयर जम जाती है, और अगर हम इसको साफ़ नहीं करेंगे तो ये अच्छी तरीके से बर्न नहीं होगा। तो वो अच्छी तरीके से बर्न हो जाए इसके लिए हमें इसको अच्छे से क्लीन करना होता है। और ये क्वेश्चन भी आता है हायर क्लासेस में, टेंथ वगैरह में, कि जब आप टेंथ क्लासेस में जाएंगे तब आपको इस तरह का क्वेश्चन भी सामना करना पड़ेगा, इस तरह के क्वेश्चन का, जहाँ से आपसे पूछा जाता है कि मैग्नीशियम रिबन को बर्न करने से पहले अच्छे से साफ़ क्यों किया जाता है। ठीक है, चलिए इसको देख लेते हैं। इसके लिए देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, ये मैग्नीशियम रिबन हो गया। अब आप इसको बर्न करेंगे। देखिए तेज़ फ्लेम के साथ बर्न हो रहा है। इसको आपको टकटकी लगा के नहीं देखना है, बस ऐसे ही हल्के हल्के देखते रहिए। और देखिए हो रहा है ना बर्न। और इसकी जो एशिश है, इसकी एशिश को हम क्या करेंगे, इस बीकर में डाल देंगे, क्योंकि हमें इसका नेचर पता करना है कि किस तरीके का नेचर होगा। और इसको बीकर को अच्छे से शेक करेंगे। और स्टायर है, ये ग्लास रॉड है, ग्लास रॉड की हेल्प से इसको मिला लेंगे मैग्नीशियम को अच्छे से। ठीक है, अब ये लगभग मिल गया है, सॉल्यूशन हमारा तैयार हो गया है। अब देखिए ये इंडिकेटर्स हैं, रेड लिटमस, ये आपका हो गया ब्लू लिटमस। तो चलिए देखते हैं, ये जो रेड लिटमस है इसके साथ में टेस्ट करते हैं, क्योंकि रेड लिटमस हमारा ब्लू हो जाना चाहिए। हम्म, चलिए देखते हैं। देखिए को दिखाई दे रहा होगा, देखिए अच्छे से देखिए, जो रेड लिटमस है हमारा ब्लू हो गया। इसका मतलब ये जो सॉल्यूशन है ये कैसा है, ये सॉल्यूशन क्या होगा, बेसिक होगा। अब यही एक्टिविटी यदि हम ब्लू लिटमस के साथ में करते हैं तो ब्लू लिटमस पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए, इट डज नॉट अफेक्ट, क्योंकि ब्लू लिटमस को अगर आप बेसिक सॉल्यूशन में डालते हैं तो वो ब्लू ही रहता है, वो रेड नहीं होगा। अगर आप ब्लू को डालेंगे एसिडिक सॉल्यूशन में तो ये रेड हो जाएगा। ठीक है, ब्लू का ब्लू ही है। तो समझ में आई एक्टिविटी, पेपर और जल गया हमारा। चलिए कोई बात नहीं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट एक्टिविटी में। चलिए
चलिए बच्चों फिर एक्टिविटी देखते हैं 6.7। ये भी टीचर से डेमोन्स्ट्रेट करेंगे हम, यानी कि हम खुद आपको करके दिखाएंगे इसको। Dissolve about a tablespoon of copper sulphate, लगभग एक चम्मच आपको कॉपर सल्फेट को डिजॉल्व करना है about half a cup of water in a glass tumbler और बीकर। हाफ बीकर में ले लीजिए या ग्लास का टम्बलर कटोरा हो कोई, उसके अंदर आप आधा कटोरा या आधा बीकर पानी भर लीजिए और उसके अंदर आपको एक चम्मच कॉपर सल्फेट को डिज़ोल्व कर दीजिए। इसको नीला थोथा भी कहते हैं, ब्लू विट्रॉयल नीला थोथा।
दिखाऊंगा मैं आपको हम्म, कैसा होता है, इसके बारे में बताएंगे। Add a few drop of dilute sulphuric acid to the solution, और जो सॉल्यूशन आप बनाएंगे उसमें लगभग कुछ ड्रॉप हम उसमें डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड ऐड कर देंगे। You should get the blue colour solution, और आप प्राप्त करेंगे ब्लू कलर का सॉल्यूशन तैयार हो जाएगा। Save a small sample of the solution in a test tube और ए स्मॉल ग्लास बोतल। आप एक टेस्ट ट्यूब में इसका थोड़ा सा सॉल्यूशन सेव करके रख सकते हैं, या कोई ग्लास की बोतल हो तो उसमें रख लीजिए। ड्रॉप ए नेल और use shaving blade into the remaining solution. अब जो वो सॉल्यूशन बचा हुआ है उस सॉल्यूशन के अंदर आप नेल को या फिर लोहे जो ब्लेड होता है ना, शेविंग ब्लेड, उस ब्लेड को हम उसके अंदर ड्रॉप कर देंगे, गिरा देंगे सॉल्यूशन में। Wait for half an hour, observe the colour of the solution. लगभग आधे घंटे के लिए उसको ऐसे ही छोड़ देंगे। Observe the colour of the solution, उसके बाद आप सॉल्यूशन के कलर को ऑब्जर्व करेंगे। Compare it with the colour of the sample solution saved separately, और कंपेयर कीजिए सॉल्यूशन से जो आपने पहले सेपरेट बचा के रखा था ना, उससे उसके कलर को चेंज करके, जो कलर है उसको उसके साथ कंपेयर करके देखना कि भाई वो कलर में क्या चेंज आया है। देखिए जैसे यहाँ पे आपको दिखाया गया है, ये कलर ऐसा था, इसमें जब आपने ब्लेड डाला तो इसका कलर कैसा हो गया, ग्रीनिश हो गया। ठीक है, ये मैं आपको करके दिखाऊंगा। Do you see any change in the colour of the solution? Take out the nail of the blade. ठीक है, ब्लेड को बाहर निकाल लीजिए। Has it change in any way? क्या इसमें कोई परिवर्तन आया? The change that you noticed are due to the reaction between the copper sulphate and iron. ये जो भी परिवर्तन आपने यहाँ देखा है वो परिवर्तन किसकी वजह से आया? अभिक्रिया होने की वजह से। और वो जो रिएक्शन हो रही है, जो अभिक्रिया हो रही है, वो किसके बीच हुई? कॉपर सल्फेट और आयरन के बीच में, क्योंकि आयरन का नेल था, हम्म, आयरन नेल या आयरन का ब्लेड था। Colour of solution from blue to greenish is due to the formation of iron sulphate. यहाँ पे आयरन सल्फेट बन गया। देखिए कॉपर सल्फेट को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, सी यू एस ओ फोर, ये हो जाता है कॉपर सल्फेट। अब कॉपर सल्फेट की आपने रिएक्शन किससे कराई थी? आयरन से कराई थी। आयरन को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एफ ई से।
अब ये होता है एरो का निशान बिकम्स, तो ये क्या हो जाता है कि यहाँ पे F E S O four बन जाता है, यानी कि आयरन सल्फेट बन जाता है, जिसकी वजह से सॉल्यूशन का कलर कैसा हो जाता है, ग्रीनिश सा हो जाता है, ग्रीन कलर सा हो जाता है, ठीक है। और कॉपर जो होता है वो कॉपर उसमें बन जाता है, एक्सट्रैक्ट हो जाता है कॉपर उसमें, ब्राउनिश कलर का कॉपर जो होगा वो डिपॉजिट हो जाएगा आपके नील के ऊपर। जो नील है या जो ब्लेड आपने रखा डाला था ना, उसके ऊपर कॉपर डिपॉजिट हो जाता है। ठीक, समझ में आया बच्चों? आ गया? ठीक है, चलिए
चलिए बच्चों फिर एक्टिविटी 6.7 को देखते हैं। ये बीकर हो गया, लगभग इस बीकर में हम आधे से ज़्यादा पानी भर लेते हैं। आधा से ज़्यादा पानी इसमें कर लिया। इसके बाद ये होते हैं हमारे पास स्पैचुला, ये है dilute H two S O four, ये है कॉपर सल्फेट जिसे हम नीला थोथा भी कहते हैं। ठीक, इसकी हमने लगभग 1 से 2, 3 डाल लेते हैं, चलो चलो 4 कर लेते हैं, एक तुम्हारा भी। तो 4 स्पैचुला हमने इसमें डाल दिया। लगभग ये होगा एक चम्मच के आसपास होगा, आपके जो नॉर्मल घर में पाई जाती है ना चम्मच, 1 टेबल स्पून के आसपास हमने इसके अंदर नीला थोथा डाल दिया, कॉपर सल्फेट। अब इसमें थोड़ा सा हम dilute H two S O four डाल देंगे। हम्म, इसको हटा देते हैं सामने से, दिखाई दे रहा है ब्लू कलर का सॉल्यूशन बनता जा रहा है। आ, इसके अंदर हमने डाल दिया थोड़ा सा dilute H two S O four. अब dilute H two S O four डालने के बाद अब इसको स्टायर करना है, यानी कि अच्छे से डिजोल्व करना है। डिजोल्व कीजिए ताकि सारे के सारे क्रिस्टल इसके अच्छे से डिजोल्व हो जाए, ब्लू सोल्यूशन आपको मिल जाए। ठीक, करते रहिए डिजोल्व, अच्छे से अच्छे से डिजोल्व कीजिए। ठीक है, ब्लू सोल्यूशन तैयार होता जा रहा है। और देखिए एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि आप ब्लेड का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, आयरन नेल का इस्तेमाल कर ले रहे हैं। तो अभी एक मिनट और देखते हैं, थोड़ा सा सारे के सारे क्रिस्टल इसके डिज़ोल्व हो जाए। अभी कुछ क्रिस्टल बाकी हैं नीचे, वो भी डिज़ोल्व हो जाएंगे जल्दी, करते रहिए 2-3 मिनट में।
ऑलमोस्ट डिजॉल्व हो गया है। अब इस सॉल्यूशन को थोड़ा सा हम बचा लेते हैं बाद के लिए, ताकि आप कलर को देख सकें। कलर ही मैच करना है केवल, ठीक है। बाकी इसके अंदर हम क्या डाल देंगे, आयरन नेल। देखिए अब आपको क्या काम करना है, ये आयरन नेल है, इस आयरन नेल को मैं इसके अंदर डिप कर दे रहा हूँ जी। अब ये डिप करने के बाद लगभग इसको मुझे थर्टी मिनट्स यानी कि आधा घंटा इसको ऐसे ही रखना होगा। तो आधे घंटे के लिए आप लोग इतने रेस्ट कर लीजिए, कुछ खा पी लीजिए, फिर इसको दिखाता हूँ मैं आधे घंटे बाद क्या होता है केमिकल चेंज। ठीक है, चल लीजिए कुछ खा लीजिए आप। तो देखें जी, ये जो रिएक्शन हमने कराई थी, देखिए रिएक्शन बहुत स्लो हो रही है, इसलिए मैंने इसमें दो और नेल एक्स्ट्रा डाल दिए और अभी भी देख लो चल ही रहा है, तो काफ़ी टाइम ले लिया इसने। तो आपको मैं ध्यान से दिखाता हूँ, देखो यहाँ, यहाँ देखो, ये आपको क्या ब्राउन ब्राउन कलर के जो दिखाई दे रहा है ना इसके बॉटम में, ये, ये है कॉपर, जो कि इससे सॉल्यूशन से डिस्प्लेस होके आया है। कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन था, नीला थोथा जिसका नाम है, उसको आपने डिस्प्लेस किया, डिस्प्लेस करने के बाद में ये आया। अब ये जो सॉल्यूशन है ये हल्का हल्का ग्रीनिश होने लगा है, किसकी वजह से? आयरन सल्फेट बनने की वजह से। और जो कॉपर है वो इसके अराउंड देखिए, आयरन नील के अराउंड कॉपर जमने लगा है, ये देखिए नीचे ये है, ठीक है। तो ये था हमारा डेमोन्स्ट्रेशन इसका। ये हल्का ग्रीनिश कलर है और रियल में जो कलर था पहले ये था ब्लू, अब ब्लू के बाद में देख लीजिए कलर में डिफरेंस आपको नज़र आ रहा होगा साफ, ये हल्का हल्का ग्रीनिश होना स्टार्ट हो गया है और कॉपर जो नेल के अराउंड सेडिमेंट होने लगी है। ठीक है, तो ये एक्टिविटी थी, लगभग आधा घंटा से ज़्यादा हो गया इसको। चलिए देख लीजिए आप। चलो बच्चों स्टार्ट करें एक्टिविटी 6.8, जिसमें हमें वाइनेगर लेना है और बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करना है। करें तो ये मैंने एक टेस्ट ट्यूब के अंदर वाइनेगर ले लिया है, ये है बेकिंग सोडा। अब मैं इस बेकिंग सोडा यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं, इससे एक पिंच या मैं छोटी सी अमाउंट ले लेता हूँ स्पैचुला की हेल्प से, और मैं आपके सामने आ जाता हूँ ताकि आप देख सकें कि क्या चेंज आप ऑब्जर्व करेंगे। देखिए जैसे ही मैं छोटी सी अमाउंट इसकी डालता हूँ, देखिए बुदबुदाहट के साथ में देखिए यहाँ से गैस निकल रही है, दिख रहा है आपको, बहुत तेज़ी के साथ बुदबुदाहट हो रही है यहाँ। देखिए मैं और पास ले आता हूँ, तेज़ी के साथ, बुदबुदाहट के साथ में यहाँ से गैस निकल रही है। ये जो गैस है, ये गैस है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। अब यदि मैं इस गैस को पास करा दूं लाइम वाटर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से, लेकिन पास कैसे कराएं? पास कराने के लिए एक डिलीवरी ट्यूब लगानी होती है यहाँ से यहाँ तक। तो ये क्या काम करेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन को मिल्की कर देगा। वैसे मैं कोशिश करके देख लेता हूँ, थोड़ा बहुत अगर हो जाती है इसको इसमें पास कराने के बाद, अगर गैस चली जाती है, थोड़ा बहुत ट्रांसफ़र हो जाती है तो, वरना डिलीवरी ट्यूब से होगी ये, ठीक है। मैं थोड़ा सा और इसमें डाल देता हूँ। और इन टेस्ट ट्यूब को कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक, देखें ये मैंने पूरा सॉल्यूशन ही मिक्स कर दिया। तो ये जो सॉल्यूशन था वाइट था, देखिए जैसे कि यहाँ दिख रहा है ट्रांसपेरेंट था, और जैसे ये इसके साथ मिक्स हो जाता है तो ये मिल्की हो जाता है। वैसे यहाँ पे डिलीवरी ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मेरे पास डिलीवरी ट्यूब नहीं है तो मैंने इसको पोर कर दिया डायरेक्ट। वैसे पोर नहीं करेंगे, डिलीवरी ट्यूब से ही करेंगे। ये तो मैंने आपको दिखाने के लिए बना दिया कि मिल्की हो जाएगा, ठीक है। ये थी आपकी एक्टिविटी 6.8। चलिए फिर इसके बाद नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं। तो मैं इसको साफ कर लूँ इतने।
तो बच्चों फिर नेक्स्ट एक्टिविटी देखें, activity 6.8। Take about a tablespoon of vinegar in a test tube. एक टेस्ट ट्यूब में आपको सिरका लेना है, ठीक, लगभग एक चम्मच के आसपास।
Add a pinch of baking soda, उसमें आपको थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल देना है। You would hear a hissing sound and see bubbles of the gas coming out. आपको हिसिंग साउंड आएगा और उससे बबल्स उठने लगेंगे। Pass this gas through freshly prepared lime water. अब इस गैस को आपको पास कर देना है फ्रेशली प्रिपेयर्ड लाइम वाटर से। What happens to the lime water, lime water के साथ में क्या होगा? देखिए, the change in the test tube is a as follow. Vinegar यानी कि सिरका जो कि एसिटिक एसिड होता है, जब आपने इसको डाला बेकिंग सोडा में जो कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है, एसिटिक एसिड और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को जब आपने मिलाया तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो होगी वो बबल आउट होती है, यानी कि बबल्स की फॉर्म में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। ठीक है, और उसके बाद में this, uh, the reaction between carbon dioxide and lime water. अब आपने क्या काम किया था, उस कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पास कराया था किसमें, लाइम वाटर में। यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड गैस को आपने किसमें पास कराए थे, लाइम वाटर में। तो देखिए क्या होगा, सी ओ टू और लाइम वाटर होता है सी ओ एच का ट्वाइस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, तो ये बन जाता है कैल्शियम कार्बोनेट और वाटर। ठीक है, देखिए सी ओ टू होता है कार्बन डाइऑक्साइड, रिएक्शन आपने किसके साथ कराई, लाइम वाटर के साथ। लाइम वाटर होता है सी ओ एच का ट्वाइस। जब आपने रिएक्शन कराई तो इसके बाद में बनता है C A C O three calcium carbonate और वाटर एच टू ओ। ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है ये वाइट कलर का होता है, तो ये जो सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा, ये भी वाइट मिल्की सॉल्यूशन हो जाएगा, मिल्क की तरह एकदम वाइट। ठीक जी, बिल्कुल मिल्की वाइट सॉल्यूशन हो जाएगा ये। You will, uh, when carbon dioxide pass through the lime water, तो वो जो मैं आपको बता चुका हूँ वही है। उसके बाद देखिए, you will use it in the chapter 10 to show that the air we breathe out is rich in carbon dioxide. Chapter 10 में आपको दे दिखाया जाएगा कि जो हम एयर ब्रीथ कर रहे हैं, जो सांस हम लेते हैं, उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड रिच होती है, रिच मात्रा में होती है। जो हम बाहर निकालते हैं, ब्रीथ आउट करते हैं ना, जो, आ, हम एयर बाहर निकालते हैं मुंह से बाहर, उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, रिच अमाउंट में होती है।
Activities 6.6 to 6.8 you show that each change one or more new substance are formed. प्रत्येक चेंज के अंदर एक या एक से ज़्यादा सब्सटेंस नए बन रहे हैं। In activity 6.6 the ash was the new substance formed when magnesium was burnt in air. Activity 6.6 की बात अगर हम करते हैं तो वहाँ पे मैग्नीशियम का ऐश बन रहा था, राख बन रही थी, जो कि नया सब सब्सटेंस है जो मैग्नीशियम को एयर में जलाने की वजह से आया था। और एक्टिविटी 6.7 की अगर मैं बात करूं तो कॉपर सल्फेट और आयरन की रिएक्शन कराई थी, तो उससे नया सब्सटेंस बना था क्या, आयरन सल्फेट, न्यू सब्सटेंस बना था। और copper is deposited on the shaving blade, और शेविंग ब्लेड के ऊपर कॉपर डिपॉजिट हो गया था। और इन एक्टिविटी, अ, 6.8 की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे हमने वाइनेगर यानी कि एसिटिक एसिड की रिएक्शन कराई थी बेकिंग सोडा के साथ में, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकली। अब कार्बन डाइऑक्साइड को आपने पास कराया लाइम वाटर से और लाइम वाटर मिल्की हो गया। तो यहाँ पे भी आपने दो कन्वर्जन देखे। पहले क्या हुआ, पहले कार्बन डाइऑक्साइड बनी और उस कार्बन डाइऑक्साइड को आपने फर्दर रिएक्शन कराई और उसके बाद में क्या बना, मिल्की बन गया सॉल्यूशन कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से। तो यहाँ हर बार नया सब्सटेंस बन रहा है। तो इससे क्या कंक्लूजन निकला, a change in which one or more new substance are formed is called chemical change. तो वह परिवर्तन जिसमें एक या एक से ज़्यादा नए पदार्थ बनते हैं उसे हम Chemical चेंज या रासायनिक परिवर्तन कहते हैं। समझ में आया बच्चों? आई होप कुछ कुछ तो आने लगा होगा। कोई नहीं, धीरे धीरे कीजिए, सब कुछ समझ में आएगा। Chemical change are very important in our life. रासायनिक परिवर्तन हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है। All new substance are formed as a result of chemical change. नए पदार्थ जो बनते हैं वो सब Chemical चेंज की वजह से ही बनते हैं। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, digestion of food in our body, हमारी बॉडी के अंदर फूड का डाइजेशन माने, या राइपनिंग ऑफ फ्रूट, फलों का पकना, फर्मेंटेशन ऑफ ग्रेप्स, ग्रेप्स का किण्वन, ईटीसी, ये सभी happens due to the series of chemical change. ये सब किसकी वजह से होता है? Chemical चेंज, रासायनिक परिवर्तन की वजह से। A medicine is the end product of the chain of chemical reaction. जो दवाइयाँ बनती हैं ये भी एक Chemical रिएक्शन का एंड प्रोडक्ट ही है। अंतिम पदार्थ जो होता है, दवाइयाँ बनती हैं इससे।
Useful new material such as plastic and detergent are produced by chemical reaction. देखिए यूजफुल मटेरियल है, प्लास्टिक का इस्तेमाल आप कर रहे हैं और डिटर्जेंट का इस्तेमाल भी करते हैं। ये सभी यूजफुल सब्सटेंस कैसे बने? रासायनिक अभिक्रिया द्वारा। Indeed every material is discovered by studying of chemical changes. अगर मैं बात करूं, हर एक नया पदार्थ जो डिस्कवर्ड हो रहा है वो किसी ना किसी रासायनिक परिवर्तन से ही हो रहा है। We have seen that one or more new substance are produced in a chemical change. हम देख चुके हैं कि एक और एक से ज़्यादा सबस्टेंस Chemical Changes में प्रोड्यूस होते हैं, उत्पन्न होते हैं। In addition to new product the following many, uh, may accompany और Chemical Changes. देखिए कुछ Chemical Changes के साथ में कुछ एडिशनल चेंजेस भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। केमिकल चेंज कुछ एडिशनल चेंजों के साथ में होता है, जैसे हीट, लाइट और any other radiation, may be ultraviolet हो सकता है निकल रही हो चेंज के दौरान निकल सकती है। साउंड प्रोड्यूस हो सकता है, भाई चेंज होगा तो कोई भी साउंड में भी प्रोड्यूस हो सकता है। A change in smell may take place और a new smell, smell, smell sorry, a change in smell may take place और a new smell may be given off. देखिए क्या हो सकता है कि आपको जो स्मेल आए वो भी चेंज हो जाए। एक कलर चेंज, ये तो आप ऑफिशियली <laughs> नोट कर चुके हैं कलर चेंज तो। एक गैस में भी फॉर्म, गैस फॉर्म हो चुकी है, कार्बन डाइऑक्साइड अभी देखा था आपने। Let us look at some examples. You show that burning of magnesium ribbon in is a chemical change. आप देख चुके हैं मैग्नीशियम रिबन का जलना एक रासायनिक परिवर्तन है। बर्निंग ऑफ कोल, कोयले का जलना रासायनिक परिवर्तन है, केमिकल चेंज है। वुड और leaves is also a chemical change. Wood और लीव्स यानी कि लकड़ी, लकड़ियाँ और पत्तियाँ, ये भी केमिकल चेंजेस है। In fact burning of any substance is chemical change. अगर आप कुछ भी जला रहे हैं ना, वो सब केमिकल चेंज है, क्योंकि आप उसको वापस तो नहीं ला सकते ना। आपने पेपर जलाया, मान लीजिए पेपर को आपने जला दिया, तो क्या आप जले हुए पेपर से दोबारा पेपर बना सकते हैं? नहीं बना सकते। तो ये जो चेंज होता है ये परमानेंट चेंज होता है। तो आप कुछ भी चीज़ जला रहे हैं वो सब केमिकल चेंजेस के अंदर आते हैं। Burning is always accompanied by production of heat. देखिए बर्निंग तभी पूरी होगी जी हीट प्रोड्यूस होनी होनी है बर्निंग के दौरान, तो उसका साथी तो हीट ही है।
Explosion of a firework is a chemical change. Firework पटाखे वाला, समझ में आया जी। जो भी आप फायरवर्क करने वाले हैं जैसे वो सब आपका किस में आ जाता है, एक्सप्लोजन, फायरवर्क, ठीक है, ये सब Chemical Changes हैं। बम विस्फोट वगैरह मत कर देना भाई। You know that such an explosion produce heat. देखिए जब भी विस्फोट होता है तो उससे हीट प्रोड्यूस होगी, लाइट होगी, साउंड होगी और अनप्लीजेंट गैसेस, और उसमें जो होंगी अनप्लीजेंट गैसेस होंगी, हानिकारक पॉल्यूटेड गैसेस उससे होती हैं और एटमॉस्फेयर को हमारे को प्रदूषित भी करती हैं। That is why you are advise not to play with fireworks. इसीलिए आप सबको एडवाइस दी जाती है भाई फायरवर्क्स से दूर रहें, यानी कि पटाखे वटाखों से दूर ही रहा करें। व्हेन फूड गेट्स स्पॉइल्ड, जब खाना ख़राब हो जाता है, it produce a foul smell, तो इससे क्या होती है, बदबू आने लगती है, यानी कि गंदी सी स्मेल आने लगती है। Shall we call this change a chemical change? क्या हम इस चेंज को Chemical चेंज कह सकते हैं? बताइए बच्चों, क्या आप इसको Chemical चेंज कह सकते हैं? हम्म जी। You must have notice that a slice of an apple acquires a brown colour. आपने नोटिस किया होगा कि अगर आप एप्पल को काट के उसका एक टुकड़ा रख देते हैं तो थोड़ी देर बाद वो ब्राउन कलर का हो जाता है। If it is not consume immediately, यदि आपने इसको तुरंत नहीं खा लिया तो ये ब्राउन कलर का हो जाना है जितने है। If you have not seen this change in colour, यदि आपने इस कलर को नहीं चेंज देखा है तो कट कीजिए, एक फ्रेशली स्लाइस कट कर लीजिए एप्पल की और कीप इट अवे वो सम टाइम, और कुछ देर समय के लिए उसको दूर रख दीजिए, ऐसे ही रख दीजिए। Repeat the same activity with a slice of potato और ब्रिंजल, और यही एक्टिविटी आप पटेटो और ब्रिंजल के साथ में करके देख लीजिए, आलू बैगन वगैरह के साथ में। The change of colour in these case is due to the formation of new substance. जो आपको कलर में चेंज यहाँ नज़र आता है वो नए सब्सटेंस बनने की वजह से ही आता है। Are not the change chemical change, तो क्या ये चेंज Chemical चेंज नहीं होंगे? तो क्या आप इनको Chemical चेंज नहीं कहेंगे? हम्म, बताइए। चलिए जी देखते हैं। चैप्टर 5, you neutralised a acid with a base is a neutralisation reaction. Chapter 5 में आपने न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन तो पढ़ी होगी ना, नहीं पढ़ी है तो बिल्कुल पढ़ लेना भाई, ये इससे पहले के चैप्टर में मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसको ज़रूर देख लेना।
ठीक है, चलिए यहाँ पे प्रोटेक्टिव शील्ड देख लेते हैं पहले। A protective shield, you must have heard of the ozone layer in our atmosphere. आपने ज़रूर सुना होगा ओजोन लेयर के बारे में जो कि हमारे वायुमंडल में पाई जाती है। It protect us from the harmful ultraviolet radiation which come from the sun. ये हमारी रक्षा करती है सूर्य से आने वाले हानिकारक किरणों से, अल्ट्रावायलेट किरणें। ठीक है, जो अल्ट्रावायलेट किरणें आने वाली होती हैं, पराबैंगनी किरणें जो आने वाली होती हैं सूर्य से, उन सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से ये हमारी रक्षा करती हैं। Ozone observe, absorb, sorry, ozone absorb this radiation and break down the ozone oxygen. Ozone absorb कर लेती है रेडिएशन को और टूट जाती है ऑक्सीजन में। Oxygen is different from ozone. Oxygen ozone से भी अलग होती है। Can we call the breaking down of ozone a chemical change? तो क्या हम ओजोन का टूटना केमिकल चेंज वो मान सकते हैं? जी बताइए। It, uh, ultraviolet radiation, uh, if ultraviolet radiation were not absorb by ozone, यदि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन एब्जॉर्ब नहीं की गई ओजोन द्वारा, it would reach the earth surface and cause harm to us. तो ये हमारी पृथ्वी की सरफेस पे आ जाएँगी और नुकसान पहुंचाएँगी जीवन को। Ozone act as a natural shield against the radiation. Ozone हमारे लिए एक प्राकृतिक कवच की तरह काम करता है इस रेडिएशन के खिलाफ। ठीक है, तो ओजोन का काम समझ में आ गया ना। देखिए ओजोन एब्जॉर्ब कर लेती है रेडिएशन को and break down into oxygen, break down to oxygen, और ऑक्सीजन में तोड़ देती है। ठीक है, तो यही इसका काम होता है। अगर ये नहीं रहेगी तो डायरेक्ट ये हमारी स-, अर्थ पे आ जाएगी और अर्थ पे रहने वाली जो लाइफ फॉर्म्स है उन सब के लिए हानिकारक होगी। चलिए जी, इनकी बात को सुन लेते हैं। बूझो भाई साहब क्या कह रहे हैं, सुने। We learned in chapter 1 that plant produce their food by the process called photosynthesis. Can we call photosynthesis a chemical change? तो क्या हम फोटोसिंथेसिस को केमिकल चेंज कह सकते हैं? Paheli said that even digestion is a chemical reaction. पहेली कहती है कि डाइजेशन भी केमिकल रिएक्शन है, तो वही फूड बनाया ये भी तो केमिकल चेंज ही होगा। जब यहाँ पे डाइजेशन केमिकल चेंज है तो ये भी केमिकल चेंज होगा।
तो आई होप आपके समझ में आया होगा। लेक्चर थोड़ा लंबा हो गया, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, keep watching the video, thank you, thank you so.